जो शिवभग भगवान शूलपाने के इस इस्तोत्र को प्रातहकाल भावानूरक्त होकर पाठ करते हैं, उन्हें पुत्रमित्र धन धान्य और मौक्ष की प्राप्ती होती है। अथ श्री शिवास्टकंद। प्रभुम् प्राड नाथम् बेभुम् बेश्वनाथम् प्रभुम् प्राड नाथम् बेभुम् बेश्वनाथम् जगन्नाथ नाथम् सदानंद भाजम् भवात्व ब्यभुतेश्वरं बूत्नाथम् शिवास्टकंद। प्रभुम् प्राड नाथम् बेभुम् बेश्वनाथम् बेश्वनाथम् गले रुन्ड मालं तनो सर्प जालं महाकाल कालं गड़े शाधि पालं जटा जूत भंगो तरंगेर विशालं शिवाम् शंकरं शंभुमी शान मीदे प्रभुम् प्राड नाथम् बेभुम् बेश्वनाथम् प्रभुम् नार्नाथम् विभुम् बेश्वनाथम् मुदा माकरं मंडनं मंडयंतं मुदा माकरं मंडनं मंडयंतं महामंडलं भश्नभु शाधरंतं अनादिम्य पारं महामोह मारं शिवं शंकरं शंभुमी शान मीदे प्रभुम् प्राण नाथम् विभुम् बेश्वनाथम् प्रभुम् नाथम् विभुम् बेश्वनाथम् कटाधो निवासम् महाता तहासम् कटाधो निवासम् महाता तहासम् महापपनासम् सदासु प्रकासम् गिरिशं गड़ेशं सुरेशं महेशं सिवं शंकरंशं भुमी शान मीदे प्रभुम् प्राण नाथम् विभुम् बेश्वनाथम् प्रभुम् प्राण नाथम् विभुम् बेश्वनाथम् गिरिंद्रात्म जासंद्रही तार्ध देहं गिरिंद्रात्म जासंद्रही तार्ध देहं गिरोसं स्तितं सर्वदा संगेहं पराप्रामः ब्रामः दिभिर्वन्द्य मानं शिवम् शंकरम् शंभुत्मी शान मीदे प्रभुम् प्राण नाथम् विभुम् बेश्वनाथम् प्रभुम् प्राण नाथम् विभुम् बेश्वनाथम् कपालम त्रिशूलम कराभ्याम् दधानम कपालम त्रिशूलम कराभ्याम् दधानम पदाम भोजनाम राय कामं दधानम वली वर्द यानम् सुराणां प्रधानम् शिवंशंकरंशं भुप्नी शानमी दे प्रभुं प्राणनातं विभुं विश्वनातं प्रभुं नाणनातं विभुं विश्वनातं शराच्चा अंद्रे गात्रम् गुडानंद पात्रम् शराच्चा अंद्रे गात्रम् गुडानंद पात्रम् त्रिनेत्रम् पवित्रम् धनेशास्यमीत्रम् अपडाकलात्रम् चरेत्रम् विजित्रम् शिवंशंकरंशं भुप्नी शानमी दे प्रभुं प्राणनातं विभुं देश्वनातं प्रभुं प्राणनातं विभुं देश्वनातं परम सर्पहारम चिता हो विहारम परम सर्पहारम चिता हो विहारम भवं वेद्शारम सदा निर्विकारम श्मशानेवसंतं मनोजंदहंतं शिवंशंकरं प्रभुं प्राणनातं विभुं वेश्वनातं प्रभुं प्राणनातं विभुं वेश्वनातं स्तवं यह प्रभाते नरह सूल पाले पठेत सर्वदा भर्ग भावानुरक्तह सपुत्रम धनम धान्यमित्रम कलत्रम विचित्रम समासात्य मोक्षं प्रयाती इतिश्री शिवास्टकं संपुर्णं